Punjab के मुख्यमंत्री bhagwant mann ने गुजरात के दमोह में जनसभा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि BJP वाले घमंड में रहते हैं, जो हम कह देते हैं वही कानून है, लेकिन BJP नेता भूल जाते हैं कि जनता जब खड़ी हो जाती है तो 27 साल का हिसाब 27 मिनट में लेती है। वहीं आगे उन्होंने कहा कि पब्लिक को मूर्ख नहीं बनाया जा सकता।
लोकतंत्र में अगर कोई नेता अपने आप को लोगों से बड़ा समझने का घमंड कर बैठे तो बहुत बुरी करते हैं लोग। जनता चुप रहे 5 साल, जनता कुछ ना बोले 10 साल, जनता अपने होठों को सीले 15 साल, जनता अपने दिल पर पत्थर रख ले 27 साल। लेकिन 27 साल बाद जब जनता उठती है, बोलती है, तो 27 साल का हिसाब भाई साहब 27 मिनट में ले लेती है ये जनता।
इसके अलावा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जनसभा के दौरान कहा कि bhagwant mann ने पंजाब में 5 फसलों पर एमएसपी दे दिया है। इसके अलावा वे गुजरात में भी फसलों पर एमएसपी देंगे। वहीं बिजली को लेकर कहा कि किसानों को दोपहर 12 घंटे बिजली देंगे और सिंचाई की व्यवस्था करेंगे। वहीं मुआवजे को लेकर उन्होंने कहा कि फसल बर्बाद होने पर 50,000 रुपए हेक्टेयर मुआवजा दिया जाएगा।
बहुत सारे किसान आए हुए हैं यहाँ पे। पंजाब में भगवंत मान साहब ने 5 फसलों पे एमएसपी दे दी है। एमएसपी अभी तक क्या होता था, सरकार एमएसपी तय कर देती थी, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं था, उस पे तो माल बिकता नहीं था, उस पे तो फसल बिकती नहीं थी। तो इन्होंने ये कह दिया कि अगर मार्केट में एमएसपी पे आपकी फसल ना बिके तो सरकार आपकी फसल खरीदेगी, आपको एमएसपी का दाम दिलवाया जाएगा। भगवंत मान साहब ने 5 फसलों पे गेहूं, चावल, कपास, नरमा और मूंग दाल, इन 5 फसलों पे पंजाब में एमएसपी दे दी। अब अगर किसी भी किसान की फसल मार्केट में इससे कम रेट पे बिकती है, वो सरकार को बेच के आ जाता है, सरकार खरीदती है, अनिवार्य जरूरी है सरकार को खरीदना। आपको भी हम शुरू 5 फसलों से करेंगे, फिर एक एक करके सारी फसलें, 5 फसलें हम सरकार बनते ही 5 फसलें हम एमएसपी देंगे।
आज भारतीय वायुसेना के 90 साल पूरे हो गए हैं। इस मौके पर इस बार Chandigarh में वायुसेना का मुख्यालय कार्यक्रम परेड और Air Show आयोजित किया गया। वायुसेना का एक कार्यक्रम सुखना लेक पर हुआ, जहां मुख्य अतिथि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, हरियाणा के मुख्यमंत्री manoharlal और पंजाब और हरियाणा के राज्यपाल भी मौजूद रहे।
इस बार air force day की परेड का आयोजन गाजियाबाद के हिंडन air force स्टेशन की बजाय Chandigarh में हुआ। इस मौके पर air chief marshal VR Chaudhari भी मौजूद रहे। वहीं आपको बता दें, इस Air Show में 83 एयरक्राफ्टों ने हिस्सा लिया, जिसमें AN-32, MI-17, MiG-29, Prachand, MiG-35, IL-76, Sukhoi 30, AWNC, MiG-29, Jaguar, Rafale, Chinook, Tejas, Apache और हार्वर्ड जैसे विमानों ने अपने करतब दिखाए। वहीं इस बार जो खास था वो देश में ही निर्मित लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड भी इस शो में मौजूद रहा। पंजाब के गुरदासपुर जिले के बटाला में कोटला बोझा गांव में पंजाब पुलिस के जवानों और गैंगस्टरों के बीच भारी गोलीबारी हुई, जिसमें पुलिस ने गैंगस्टर रंजोत सिंह को गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दें, रंजोत 6 आपराधिक घटनाओं में वंचित है। दरअसल सूचना के आधार पर पुलिस गांव कोटला पहुंची और एनकाउंटर शुरू कर दिया, जिसमें गैंगस्टरों ने पुलिस पर फायरिंग की। इसके बाद पुलिस ने जवाबी फायरिंग की। पुलिस ने गैंगस्टरों को घेर लिया और गैंगस्टरों को सरेंडर करने की चेतावनी दी। इसके बाद एक गैंगस्टर कई घंटों की मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिए गए। पंजाब कच्चे शिक्षकों को मुख्यमंत्री भगवंत मान पक्का कर सौगात दी है। दरअसल शिक्षक दिवस पर CM mann ने कच्चे शिक्षकों की नियुक्ति की घोषणा की थी और आज मुख्यमंत्री ने अपना वादा पूरा किया है। इस संबंध में उन्होंने ट्वीट कर जानकारी साझा की है। उन्होंने लिखा है कि मैं एक अच्छी खबर साझा कर रहा हूं। शिक्षकों की नियुक्ति का निर्णय शिक्षक दिवस के दिन लिया गया था। सोलर लाइट घोटाले के आरोपों का सामना कर रहे कांग्रेस नेता कैप्टन संदीप संधू के घर विजिलेंस ने छापा मारा। पंजाब विजिलेंस ब्यूरो ने कैप्टन संदीप संधू के मोहाली स्थित आवास पर छापा मारा। गौरतलब है कि सोलर लाइट घोटाले में लाखों का भुगतान किया गया था, जिसके बाद घोटाले में कैप्टन संधू के खिलाफ छापा मारा। जननायक जनता पार्टी से निष्कासित 3 बार के विधायक अनीता यादव आदमपुर विधानसभा उपचुनाव से पहले अपने बेटे सम्राट के साथ शुक्रवार को फिर से कांग्रेस में लौट आईं। जेजेपी अध्यक्ष अजय सिंह चौटाला की पार्टी ने अनीता यादव को 3 अक्टूबर को अनुशासनहीनता और पार्टी विरोधी गतिविधियों को लेकर निष्कासित किया था। वहीं राज्य में विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि विभिन्न दलों के नेता, कार्यकर्ता और पूर्व विधायक लगातार कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। यह हरियाणा के लोगों की मनोदशा को दर्शाता है, जो हमारी पार्टी को एक उम्मीद की किरण की तरह देख रहे हैं। इससे पता चलता है कि आदमपुर उपचुनाव में हमारी जीत निश्चित है। हुड्डा ने कहा कि साल 2024 में हमारी पार्टी राज्य में सरकार बनाएगी।
सबसे पहले तो मैं अनीता जी का और जो साथी आए हैं सडौरा से और यहाँ से अपना रादौर से, इन सबका स्वागत करता हूँ। ये ठीक समय फैसला लिया और इस प्रकार से हर जगह से पार्टी में बढ़ रहे हैं। कांग्रेस का कुनबा बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और ये दर्शाता है कि लोगों का रुख अब कांग्रेस की ओर है। कांग्रेस की सरकार आने वाली है और ये मौजूदा सरकार जाने वाली है।
शिवसेना जम्मू कश्मीर इकाइयों के नेताओं ने बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों पर तोड़फोड़ और हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों को खंडित किए जाने से गहरा रोष प्रकट करते हुए जोरदार नारेबाजी और विरोध प्रदर्शन किया। पार्टी प्रदेश अध्यक्ष मनीष साहनी के नेतृत्व में एकत्रित शिव सैनिकों ने बांग्लादेश के खिलाफ प्रदर्शन के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों पर हमलों पर कड़ा संज्ञान लेने एवं मंदिरों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने की मांग की है। मनीष साहनी ने कहा कि पाकिस्तान की तरह बांग्लादेश में भी हिंदुओं और हमारे धार्मिक स्थलों पर लगातार हमले हो रहे हैं, जिस पर तुरंत अंकुश लगाना होगा। साहनी ने आगे कहा कि पिछले साल भी दुर्गा पूजा के दौरान बांग्लादेश के चांदपुर जिले में भीड़ ने हिंदू मंदिर पर हमला कर दिया था। सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए।
देखिए, लगातार ये पहली घटना नहीं है। पिछले साल में भी जब दुर्गा हमारे नवरात्रे चल रहे थे, शुभ नवरात्रे, उस समय भी बांग्लादेश में ये घटना देखने को मिली थी। अब भी लगातार बांग्लादेश में वही घटनाएं लगातार हो रही हैं, हिंदू मंदिरों पर हमले हो रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं बांग्लादेश भी पाकिस्तान के पद चिन्हों पर चल रहा है। हम यहाँ से बांग्लादेश सरकार को आगाह करते हैं कि जो मंदिरों में तोड़फोड़ करने वाले जो शरारती तत्व हैं उनके साथ सख्ती से निपटे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से भी हम अपील करते हैं कि इस पर कड़ा संज्ञान लेते हुए बाहरी देशों के अंदर, खास कर कर जो मुस्लिम देश हैं, वहां पर हिंदू मंदिर जो हैं उसकी सुरक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाए।